Shilpi Rajbhar उर्फी shilpiraj एक गरीब परिवार में जन्मी, अपने और अपने परिवार के लिए कुछ करने की पीड़ा थी। उसके बाद आज वह पाँच करोड़ की मालिक कैसे बनी का सफ़र जानेंगे। काफ़ी संघर्ष के बाद शिल्पी ने भुकुर भुकुर गाने से भोजपुरी इंडस्ट्री में कदम रखा। shilpiraj अपनी शिक्षा अपने गृहनगर के सरकारी स्कूल के बाद करी, फिर वह छपरा चली गई और सीनियर सेकेंडरी शिक्षा लेने। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो में आपके साथ भोजपुरी से जुड़ी हुई अपडेट शेयर करने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों, शिल्पी राजभर उर्फ shilpiraj का जन्म यूपी के देवरिया में एक गरीब परिवार में हुआ था। shilpiraj उनका जन्म 25 मार्च 2002 को देवरिया भटपारिया यूपी में हुआ। उनके भोजपुरी गाने हमेशा आग लगाते हैं और दर्शकों का दिल जीत लेते हैं। गरीबी और परेशानियों के पीछे छोड़कर शिल्पी ने साल 2017 में अपनी अलग पहचान बनानी शुरू की। काफ़ी संघर्ष के बाद शिल्पी ने भुकुर भुकुर गाने से भोजपुरी इंडस्ट्री में कदम रखा। वह एक मध्यवर्गीय परिवार से ताल्लुक़ रखती हैं और उसे अपने और अपने परिवार के लिए कुछ करने की पीड़ा थी। shilpiraj अपनी शिक्षा अपने गृहनगर से सरकारी स्कूल से की। उसके बाद वह छपरा चली गई सीनियर सेकेंडरी शिक्षा लेने के लिए। सिंगर ने बाहर के कॉलेज से ही पढ़ाई पूरी की और रामानंद स्वामी ने उन्हें संगीत की शिक्षा दी। 20 साल की shilpiraj आज चर्चा का विषय बनी हुई है। शिल्पी ने pawansingh, khesarilalyadav और कल्लू जैसे कलाकारों के साथ मंच साझा किया है। उनके गाने करोड़ों का आंकड़ा पार करते हैं। shilpiraj एक गाना गाने के लिए लगभग 35 से चालीस हज़ार रुपये लेती हैं और उनका नेटवर्थ चार से पाँच करोड़ रुपए है। इस तरीके से shilpiraj लगभग 40 लाख रुपए हर महीने कमाती हैं। शिल्पी ने अपने यूट्यूब चैनल पर बताया है कि 20 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे करने पर धमाल मचाया है। वीडियो बनाने वाले ऐप्स पर भी कई लोगों ने उनके गाने पर वीडियोस बनाए हैं। बहुत ही मशहूर सिंगर ने मशहूर भोजपुरी एक्ट्रेस रानी चटर्जी के साथ भी काम किया है। आज के तारीख में shilpiraj टॉप नंबर की सिंगर हैं और लगभग आज के सुपरस्टार से लेकर छोटे लेवल के सिंगर या एक्टर गाना गाने के लिए उत्सुक हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि shilpiraj अपना जन्मदिन भी खास तरीके से मनाना पसंद करती हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।